हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Job University चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो SIDBI में असिस्टेंट मैनेजर ग्रेड ए के पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट आ चुकी है। इसकी शॉर्ट नोटिफिकेशन रिलीज कर दी गई है। डिटेल्ड नोटिफिकेशन SIDBI के ऑफिशियल वेबसाइट पे फोर्थ मार्च को आएगी। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फोर्थ मार्च से स्टार्ट हो जाएगी एंड अप्लाई करने की लास्ट डेट ट्वेंटी मार्च रहेगी। यहाँ टोटल 100 वैकेंसीज निकली हुई है। Assistant manager grade A general stream में ये Vacancy निकली हुई है। टोटल 100 वैकेंसीज निकली है। हालांकि अभी छह साल बाद ये नोटिफिकेशन आई है तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि Vacancy ज्यादा रहती है, लेकिन अब उनकी जितनी जरूरत रहेगी उतनी ही वो Vacancy निकालेंगे। तो इसलिए आपको नंबर ऑफ Vacancy के ऊपर ध्यान नहीं देना है, बस आपका फोकस रहना चाहिए कि किसी भी तरह करके आपको यहाँ 2022 में सिलेक्शन ले लेना है, क्योंकि सिलेक्शन के लिए आपको केवल एक ही पोस्ट चाहिए। तो इसलिए नंबर ऑफ Vacancy क्या रहती है इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अब अगर बात करें बेसिक पे की, जैसे इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि बेसिक पे 28,150 रहेगी, ग्रॉस पे मंथली 70,000 रहेगी और इसके अलावा अलाउंसेज वगैरह मिलेंगे। तो हालांकि जैसा कि आपको पता हो कि आरबीआई में अभी वेज रिवीजन इंप्लीमेंट कर दिया गया है एंड आरबीआई की जो पे स्केल रहती है वही सेम पे स्केल सारे बाकी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें रहता है, जैसे कि SIDBI में, नाबार्ड में या सेबी में, सब में सेम पे स्केल रहता है। तो इसलिए यहाँ भी जो ग्रेड ए की जो पोस्ट है इसमें भी बेसिक पे अभी इंक्रीज होगा। अभी इसमें इंप्लीमेंट नहीं किया गया है, लेकिन जो भी अभी इसमें जो लोग वर्क कर रहे हैं ग्रेड ए के पोस्ट में, उनको जब भी इंप्लीमेंट होगा तो वो बैक डे से उनको अरियर मिल जाएगा। तो ये एक अच्छी बात है। और जब भी आ, आप अगर ज्वाइन करोगे तो हो सकता है तब तक तो इंप्लीमेंट हो ही जाएगा और उस समय आपकी बेसिक पे 44,500 हो जाएगी। तो मंथली जो आपकी ग्रॉस सैलरी बनेगी 90,000 के अप्रॉक्स बनेगी एंड इसके अलावा बहुत सारे अलाउंसेस भी आपको मिलेंगे। तो सैलरी तो बहुत अच्छी है। SIDBI Grade A की नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है जिसमें मैंने डिटेल में बताया था अप्लाई करने की एज लिमिट क्या रहेगी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या चाहिए, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहना चाहिए। तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां जाके आप सारी डिटेल्स देख सकते हो। देखिए SIDBI Grade A की जॉब बहुत अच्छी है, सैलरी बहुत अच्छी है। पोस्टिंग की अगर बात करें तो SIDBI की ऑफिसेज केवल टीयर वन या टीयर टू सिटीज में है, तो आपकी पोस्टिंग लोकेशन भी बहुत अच्छी रहेगी। अगर बात करें यहाँ प्रमोशंस की, तो फर्स्ट प्रमोशन के बाद ही आप ग्रेड बी ऑफिसर बन जाओगे, यानी कि जो आरबीआई ग्रेड बी की जो पोस्ट होती है उसके इक्विवेलेंट आप हो जाओगे। सैलरी इक्वल रहेगी एंड बाकी जो फैसिलिटीज रहती है वो सब आपको मिलेगी। तो मतलब करियर ग्रोथ की भी अगर बात करते हैं तो करियर ग्रोथ भी बहुत अच्छा रहने वाला है। तो इसलिए आपका टारगेट यही होना चाहिए कि 2022 में किसी भी तरह करके आपको यहाँ रिक्रूटमेंट लेना है। और SIDBI Grade A की एग्जाम एक्सपेक्टेड है अप्रैल के थर्ड वीक में, तो मोस्ट प्रोबेबली सिक्सटीन अप्रैल को इसकी एग्जाम हो सकती है। और अगर बात करें सिलेबस की, तो जो बैंक पीओ का जैसा सिलेबस रहता है उसी के जैसा सिलेबस यहाँ भी होता है। मोस्टली यहाँ aptitude, reasoning, English and general awareness से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो अगर आप ऑलरेडी बैंक एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो आपको बहुत फायदा मिलेगा। बस आपको प्रैक्टिस करना है। तो आपका टारगेट यही होना चाहिए कि किसी भी तरह करके मुझे SIDBI में इस साल सिलेक्शन ले लेना है। और ये थी सारी डिटेल्स SIDBI Grade A के पोस्ट के रिगार्डिंग। बाकी इसकी जब डिटेल नोटिफिकेशन आएगी तो उस समय हम डिटेल में बात करेंगे। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर लेना। Thank you.